खजराना में छे दिन पहले ठंडी रोटी परोसने पर होटल में हंगामा मचाने वाले बदमाशों को पुलिस ने सबक सिखाया सोंवार रात को बदमाशों को पुलिस उसी होटल खाना खजाना में लेकर पहुंची जहां उन्होंने चाकू लहराए थे यहां पुलिस ने बदमाशों से जहाड़ू लगवाई टेबली साफ करवाई जूटे बरतन धुलवाए और फिर उसी जगह से उनका जुलूस भी निकाला इस दोरान पुलिस का पावर देख बदमाश हाज जूड़कर गिर्गडाती हुए बोले गुंडा गरदी करना पाप है पुलिस हमारी बाप है दरसल खजराना थाना शेतर में आए दिन बदमाश आज तक मचाते हैं कुछ दिनों पहले भी खजराना थाना शेतर के लिस्टेट बदमाश रफीक परदेशी और पाउडर वा उसके दोनों बेटों छोटू और फरीद, आसिफ और एक नाबालिक ने मिलकर होटल में जम कर उत्पात मचाये था हाथों में चाको लहराते हुए बदमाश होटल में घुसे खाना फेका और काफी देर तक सड़क पर भी हतियार लहराते रहे दरसल बदमाश नश्य में होटल में खाना खाने पहुँचे थे वहाँ उन्हें ठंडी रूटी पर उस्दी गई इसी पर बवाल मच गया इससे गुस्सा है बदमाशों ने होटल संचालाग वह होटल में बैठ कर खाना खाने वालों को चाक कुद दिखा कर धमकाया और होटल में तोड़ फूड करते हुए खाना भी फेक दिया खाजराना पुलिस ने हमला करने वाले तीनों बदमाश सहीद नाबाली को ग्रफतार कर पहले खजराना शीतर में सुमवार देरा जुलूस निकाला और उसके बाद जिस होटल में बदमाशों ने तोड़ फोड कर खाना फेका था उसी होटल में ले जाकर टीबल, कुरसियां साफ करवाई, जाड़ू लगवाई और बरतन भी धुलवाए पुलिस के मताबिक जब रफिक और उसके बेटों को पुलिस पकड़ने गई तो भागने लगे, इस दोरान वे गिर गए और उनके हाथ पैर में चोटाई, पुलिस ने पहले आरोपियों का मेडिकल कराया तो सभी को पुलिस ने गिरतार किया है और इनके दौरा अपने गलती की माफी भी मांगी गई है और इसमें जो भागने के दौरा न को छोटे आई थी, इसका हमने डिकल करवाया है और बाद में उनने होटल मालिक से भी खेद विर्ट किया और होटल में काम भी किया